नमस्कार स्वागत है आपका न्यूस वर्ल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारूल त्यागी बहुत-बहुत स्वागत है आपका गुड मॉर्निंग इंडिया में खबरों का रुख कर लेते हैं चार साल के अंदर दूसी बाग गोरकपुर पहुंच रहे राश्पती रामनात कोविंद आयूश विश्विद्याले के साथ ही गोरकनात विश्विद्याले की भी सौगात देंगे उनके आगमन को लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई हैं पता दें राश्पती आज सुबाद 10 बच कर 40 मिनट पर सेना के वायू सेना से वायू सेना के हेलिकॉप्टर से वो 11 बच कर 10 मिनट पर भत हट के पीपरी जाएंगे जहां पावो प्रदेश के पहले आयूश पीला भी रखेंगे राश्पती यहां पर जनसभा को भी संबोदित करेंगे और करीब एक घंचे के बाद वो हेलिकॉप्टर से महायोगी गुरू गोरक्षकनात विश्विद्याले पहुंचेंगे वही दुपए 12 बचकर 15 मिनट पर उनका हेलिकॉप्टर विश्विद्या के लोकापन के साथ ही जनसभा को भी संबोदित करेंगे इसके बाद दुपए करीब 2 घंटे का समय सुरक्षित है और इस दौरान राश्पती जिले के कुछ जन प्रतिंद्यों विपाद्यों और उद्योग्यों से मुलकाप भी करने के साथ ही भोजन भी वही करेंगे वही से देर शाम को अंतिम रूप दिया गया था प्रदान मंती नरेन मोदी आज शाम को 6 बचका 25 मिनट पर वीडियो कॉन्फरेंसिंग के मात्यम से जलिया वाला बाग समारक कर पुनन निर्मित परिसर को राश्ट को समर्पित करेंगे प्यम मोदी इस मार्क में निर्मित संग्राले का भी उदखाटन करेंगे और इस आयरजन के दौरान समुचे परिसर को उननत करने के लिए सरकार द्वारा की गई अंगिनत विकास पहलो को भी दर्शाया जाए गाइस मोके पर केंड्रिय संस्कृति मंत्री, केंड्रिय आवसन और शेहरी काव्य मंत्री, संस्कृति राज्य मंत्री, पंजाब के राज्यपाल और मुख्य मंत्री, खर्याना उत्रक्खन और हिमाचन प्रदेश के मुख्य मंत्री, पंजाब के सभी लोकसभाव, राज्य स्मार्क नियास के सदस्य गंड उपस्तित रहेंगे और ऐसे में लंबे समय से बेकार पड़ी और कम उपयोग वाली मारतों का दोबारस से अनुकूल इस्तिमाल सुनिश्चित करने के लिए संख्राले की निर्मित की गई है और ये दिरगाय बता दें कि अब धी के दोरान भी 3D चितरन के साथ साथ कला और मूर्ती कला अधीश्ठान पन भी किया जाएगा बता दें 13 अप्रेल 1919 को घटेत कई घटाओं को दर्शाने के लिए एक साउंट एंड लाइट शोप के विवस्ता भी इसमें की गई है तो बता दें आज प्रधान मंत्री नरेंद मोदी शाम को 6 बचका 25 मिनट पर वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जर्ये जलिया वालबाद का नया परीसर राष्ट को समर्पित करने वाले हैं और ऐसे में पंजाब, हौरियाना और उत्राखन, हिमाचल समेत कई मंत्री, मुख्य मंत्री शामिल भी रहेंगे सबी वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीए जुडेंगे और ऐसे में प्रधान मंत्री भी वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीए इस कारक्रम से जुडेंगे उत्तर प्रदेश के जिलो का नाम बदलने को लेकर लगातार ख़बरे सामने आ रही है अलीगर, फिरोजबाद और देवबन के बाद अब सुल्तानपुर के नाम बदल कर कुश्च भवनपुर करने की तयारी है जीहां भगवान श्रीराम के पोत्र कुश्च के नाम पर जिले का नाम रखने का पैसला किया गया है जानकारी के अनुसार राज्यस्व परिशत के इस प्रस्ताफ की संस्कुटी साशन को भीज दी गई है और नाम बदलने कोले का योगी सरकार की क्यावनेट अंतिम पैसलाब करीगी बता दें कि लंबुआ से बीजेपी विधायक देव मणी रिवेदी ने जिले के नाम कोले का विधायन सभा में भी मुद्दा उठाये था इसके बाद राज्यस्व परिशत ने ये प्रस्ताफ दिया बताने कि इससे पहले अलिगर्ड, रोजबाद, देवबन, गाजिपूर, मिर्जपूर और वरस्ती का नाम भी बदलने की मांग सामने आचुकी है तो ऐसे में अब यूपी में जिलो के नाम बदलने का सिंसिरा लगातार जारी है अलिगर्ड, देवबन के बाद, अब सुल्तानपूर का नाम भी बदला जा सकता है चलिए आगे बढ़ते हुए रुक करेंगे अगली ख़बर का उत्तर प्रदेश में साल 2022 के विधानसवा चुनाव की तायारियों में जुटे भारत निर्वाचन आयोग ने मद्दान परिशत बढ़ाने के लिए अब विधानसवा सीचो पर फोकस बढ़ा दिया है पिशले चुनावों में कम मद्दान फुतराहा है इसको देखते हुए आयोग कम मद्दान वाले बूतों को चिग्धित कर वहां विशेश अभ्यान चलाएगा बता दे मद्दाताओं को ज्यादा से ज्यादा मद्दान के लिए प्रेडित किया जाएगा और जिन शेत्रों में महिला और पुरुष मद्दाताओं का अनुपात कम है वहां इसे बढ़ाने पर भी विशेश ध्यान दिया जाएगा साथ ही सभी शेत्रों में सर्विस मद्दाताओं की भी संख्या बढ़ाई जाएगी वह उत्यप्रदेश में साल 2017 के विधानसवा चुनाव के परिणाम देखे जाए तो 12 सीटे ऐसी हैं जहां 40 से 50 फीसदी के बीच ही मद्दान हुआ था 184 विधानसवा सीचों में 51 में से 7 फीसदी तक मद्दान हुआ था ऐसी प्रकार 2019 के लोगसवा चुनाव में 21 सीटे ऐसी हैं जहां 40 से 50 फीसदी के बीच मद्दान हुआ था एक सीट में 40 विधानसवा था तो ऐसे भारत में वाचन आयोग ने कम मद्दान वाले विधानसवा शेत्रों में विशेश अभ्यान चलाने के निर्देश डेडिये ह और इसके लिए विस्तित तारे योशना भी तयार करने के लिए कहा है ऐसे में मद्दाताओं को मद्दान करने के लिए जाकरुक किया जाएगा और इसके लिए प्रचार प्रसार के सभी माध्यमों खास का इंटरनेट मीडिया का भी इस बार खूप उप्योग किया जाएग तो बतादें अब यूपी में होने वाले विधास्वा चुनाव को लेकर चुनाव आयोग भी पूरी तरह से अलर्ट हो गया तैयारियों में जुट गया है और ऐसे में अब कम मद्दान वाले सीटों के लिए प्लैन बनाया गया है और जहां पर लोग अभी तक कम मद्दान हो रहा था जिन सीटों पर वहां पर लोगों को जागरूप किया जाएगा ताकि जादर से जादा मद्दान जो है वो चुनाव के समय में लोग कर सके इसी को लेकर अब नया प्लैन चुनाव आयो की तरफ से बना लिया गया है और दिशा निर्देश भी चारी कर दिये गये हैं यूपी बिहार राजिस्तान गुजरात खरियारा समयत कई राज्चों के स्कूल खोलने के फैसले के बाद अब दिल्ली सरकार 21 सितंबर से स्कूलों को फिर से खोलने का अईलान कर दिया है 27 अगस को दिल्ली आपदा प्रवंदर प्राधिकरण और एक्सपोर्ट कमेटी की बैचर के बाद राज्चे में स्कूल खोलने का फैसला लिया गया है बताने दिल्ली के उपमुख्य मंत्री और राज्चे शिक्षा मंत्री मनीश सिसोधिया का कहना है कि फिलहाल सीनिय स्टूरेंट्स यानी के कक्षा 9 से 12 तक के शात्र और अप्लाइन क्लासेस के लिए स्कूल आ सकते हैं उन्होंने ये भी कहा कि स्टूरेंट्स अपने पेरेंट्स की परमीशन लेकर स्कूल आएं और कोई भी स्कूल स्टूरेंट्स पर दबाप नहीं बनाएगा जेप्टी सीम के मताबिक दिल्ली सरकार के एक सर्वे में पाया गया है कि लगभग 70% माता पिता फिर से स्कूल खूलने के पक्ष में हैं और ऐसे में दिल्ली डिजास्टर मैनेश्मेंट अथॉरटी राज्य में कोवे 19 संक्रमित मामलों को ध्यान में रखते हुए एक्सवर्ट कमेटी के साथ मिलकर फिर से स्कूल खूलने को लेकर पैसला कर दिया है तो ऐसे में दिल्ली में अब एक बाद फिर लंबे समय के बाद स्कूल खूलने वाले हैं और एक सितंबर से कक्षा 9 से 12 तक के स्कूल खुलेंगे बैचा कोई ती जिसमें पैसा लिया गया है साथ ही मनिसी सोधिया की तरफ से ये कहा गया है कि पेरेंट्स की अनुमती के बाद ही बच्चे स्कूल हैं और कोई भी स्कूल बच्चों पर स्कूल आने का दवाब नहीं बनाएगा तो बतादे अब दिल्ली में एक बाद फिर से लंबे समय के बाद स्कूल खुलने वाले हैं और पहले कक्षा 9 से 12 तक के स्कूल खुलेंगे और पिछले कापी समय से कोरोना की दूसी लहर जब से देश प्याई थी तब से स्कूलों को फिर से बंद कर दिया गया था तो अब काफी लंबे समय से कई महेनों बाद दिल्ली में स्कूल खुल दिये जाएंगे 1 सितंबर से पैसा लिया गया है ये बैठक में और ऐसे में कोरोना के मामले जब कम हुए है तो इसको देखते हुए ये पैसा लिया गया है क्योंकि अब दिल्ली में कोरोना संक्वन बेखद ही कम हो गई है और ऐसे में कोरोना के मामले दिल्ली में बहुत ज़्यादा कम हो गए है जिसको देखते हुए कि पैसा लिया गया है कि एक बाब फिर से पहले सीनिय स्कूल खुल दिये जाएं सीनिय स्टूरंस के लिए जिसमें नौवी से बारवी तक कक्षक तक इस बच्चे जो हैं वो स्कूल पहुंचेंगे आज डीडिये में की बैटर कुई और सब इस बाग पर सहमत थे कि अब हमें इस बारे में भी नेड़ा लेना चाहिए कि जैसे जैसे एक़नोमिक एक्टिविटी खुली है और करीब करीब दिली में सारी एक्टिविटीज खुल गई है वेईक़नोमिक से संबन्दे वैसे ही अबह में education की अपनी activities को भी पठरी पे लाना चाहिए क्योंकि education को काफी नुकसान हो चुका है हम चाहे जो कहें लेकिन online education कभी भी offline education का विकल्प नीं हो सकती इस बात को सब teachers मानते हैं बच्चे मानते हैं experts मानते हैं कि जो पढ़ाई school में आते होती है वो कभी भी घर पे बैठके online तमरों में online बैठके तो होई ने सकती है और सब मानते हैं कि education का काफी नुकसान हुआ है इसलिए आज इस बारे मुझने लिया गया कि दिल्ली में school, college, coaching activities शुरू की जाएं पूरी साबधानी के साथ शुरू की जाएं और खास तोर से जब school की बात आए तो धीरे-धीरे शुरू की जाएं जैसे economic activities धीरे-धीरे शुरू की थी वैसे ही school खोलने के activities भी धीरे-धीरे शुरू हो तो एक सितंबर से दिल्ली में नमी से बारवी के school और उस age group के बच्चों की coaching या उससे बड़े बच्चों की coaching centers और साथ साथ सभी colleges खोलने की लिए इजाज़त दे दी जाएगी और सभी colleges खोले जा सकते हैं universities खोली जा सकती हैं सभी coaching centers खोले जा सकते हैं नमी से बारवी के सभी government private school खोले जा सकते हैं यहाँ पर यह बहुत जरूरी है कि जो भी school खोला जाएगा जो भी college खोला जाएगा coaching institute खोला जाएगा वहाँ पर social distancing का बहुत सकती से पालन हो और किसी भी बच्चे को बाद दिल नहीं किया जाएगा school आने के लिए देश में कोरोना मामारी के खिलाफ तेज गती से vaccination अभ्यान चल रहा है शुक्रवार को पहली बार देश में एक दिन में एक करोड से ज्यादा कोरोना वैक्सीन की डोस लगाई गई है देर रात एक करोड से ज्यादा डोस का आक्राप पार कर देश ने इतिहास रच दिया है इस उपलब्दी पर प्रधार मंती नरीन मोदी ने भी लोगों को बढ़ाई दी है प्रधार मंती नरीन मोदी ने खुशी जताते हुए ट्वीट किया है कि आज रिकॉड ठीका करन हुआ और एक करोड के पार करना एक महत्पूर उपलब्दी है टीका लगवाने वालों और टीका करन अभ्यान को सफल बनाने वालों को बढ़ाई बालू हो कि देश में अब तर्सक कभी भी एक करोड से ज्यादा एक दिन में कोरोना का टीका नहीं लगाया गया था पिछले साल देश में कोरोना महमारी के दस्तक देने के बाद से ही वैक्सीन बनाने की प्रक्रिया की शुरुआत हो गई थी इस साल जन्वरी महीने में सरकार थे सबसे पहले पूरे सेथ कंपनी सिरम इंस्टिटूट आफ इंडिया की कोविशील और फिर भायलत बायटेक की को वैक्सीन को मंसूरी दे थी जिसके बाद जन्वरी मध्य से टीका करण भी शुरूख हो गया था तो अब एक बाद फिर भारत ने टीका करण की रफ्तार में ये इतिहास फ्रश्ट गिया है और एक दिन में एक करोड से ज्यादा लोगो को टीका लगाया गया है जिसको लेकर प्धानमती नरेंद बोधी ने भी ट्वीट किया और ट्वीट करते हुए उन्होंने सभी को बधाई दी है और उन्होंने कहा है कि रिकॉर्ड वैक्सिनेशन नमबर टुडे यानि की एक दिन में रिकॉर्ड बना लिया भारत ने इतना ज्यादा वैक्सिनेशन लोगों को लगा कर उमस्भरी कर्मी से बेहार दिल्ली अन्सियार की लोगों को श्वनिवार यानि क्यार से राहत मिल सकती है जी हाँ अधिक्तम से के साथ ही नियुनतन तापमान में भी कमी आने की संफावना है अगले 24 खंचे में बादल छाय रहने के साथ देर रात तक बारिश की उमीद है जिसका सेलसिला तीन दिनों तक जारी रहेगा सब्ता के अंत तक अधिक्तम तापमान 33 तक पहुंच सकता है और ऐसे में मौसम विभाग के मताबिक शुक्रवाक और धिक्तम तापमान समाने से दो अधिक यानि की 36 डिग्री सेलसियस और नियुनतन तापमान समाने से एक कम यानि की 25.4 डिग्री सेलसियस रह सकता है दिन बर मौसम साफ रहने की वज़ा से धूप भी खिली रही लेकर चिल्चिलाती धूप की वज़ा से लोगों का बुरा हाल भी रहा शाम में भी लोगों को उमर से राहत नहीं मिली बीते 24 घंटे में हवा में नमी का इस्तर भी उरंचस से सततफ फीजी तक रहा भाग के मताबिक बता दे कि 24 घंटे में दिल्ली एंसियार में बादल चायर रहने की संफाबना है 22 अनिवार यानि कि आज मद्यरात या फिर सुभा तक बारिश के आसार बन रहे हैं और इससे अधिक्तम तापमान 35 से जिग्री और न्यूंदन तापमान 25 जिग्री से ऐसियस तक पहुंच सकता है तो यानि लोगों को दिल्ली में जो पिछले कई दिनों से गर्मी जिल रहे थे उनको अब राहत मिलती हुई नज़राई की बारिश जो है आज पढ़ने की पूरे असार है ऐसे में तीन दिनों तक बारिश पढ़ने का सिलसिला जारी रही है तो बता दे हैं मौसम विभाग की तरफ से ये कहा गया है मौसम विभाग ने कहा है कि आज दिली वालों को मस भरी गर्मी से रहत मिल सकती है और ऐसे में अब जो है आज बारिश पढ़ने का अनुमान है और ऐसे में तीन दिन तक ये बारिश का सिलसिला भी जारी रहेगा जिससे तापमान में भी गिरावट एक बाप फिर से दर्श की जाएगी और लोगों को भी चिलचिलाती गर्मी उमर्स भरी गर्मी से एक बाप फिर से रहत मिलेगी इसके साथ ही आपको बता दें कि टेंपरेचर जो है वो भी कम होगा नियूंतन तापमान समाने से एक डिगरी कम जानी की 25.4 डिगरी से एलसियस भी रहेगा तो हवा में नवी का इसतर भी 50 से 77 फीजी तक ही रहा ऐसे में अगले 24 खंटे में दिल्ली एंसियार में बादल छाय रहने की पूरी समभावना है और आज राज से कल सुभा तक बारिश के भी आसाब जो है बुद्धिक रहे हैं इससे अधिक्तन तापमान 35 डिगरी से और नियूंतन तापमान 25 डिगरी सेलसियस तक पहुँच सकता है भारत और इंगलांट के बीच लॉट्स के हेंडिंग ग्ले क्रिकेट ग्राउंट पर खेला जा रहा तीस्वा टेस्ट बेख़धी रुमान्चिक रह गया था तीसे दिन बता दें खेल खतम होने तक भारत ने दूसी पारी में दो विकेट पर 215 रन बना दिये हैं ऐसे भारत की ओर से इसे शांदा बापसी कहा जा सकता है लेकिन पहली पारी में 354 रनों की बढ़त हासिल करते वाली इंगलांट की टीम मैच में कभी भी आगे बनी कोई है ऐसे में भारत पहली पारी के स्कूर के अधार पर इंगलांट से अभी भी 144 रन पीछे है और अभी तक बताते हैं इस टम्स तक बुजारा 180 गेंदो पर 15 चौकों की मदद से इंग क्यानवे और कप्तान विराट कोली 94 गेंदो पर 6 चौकों के साहरे 45 रन बनाता क्रीस पर म जिया ने समल कर खेलना शुरू कर दिया था इंगलांट के गेंद बाजो ने भारतिया बल्ले बाजो पर दवाब बनाने की भरपूर कोशिश की और इस बीच ओवर टोन ने लोकेश राखुल को आउट का भारत को पहला जटका दिया राखुल ने बता दे 94 गेंदो में खे खेला जा रहा है जहाँ पर इंडिया और इंगलांट की बीच में यह मैच खेला जा रहा है हाला कि पहले दिन इंडिया की तरफ से अच्छा प्रदर्शन नहीं किया गया लेकिन अब आज जो है इंडिया की तरफ से अच्छा प्रदर्शन किया गया कलवाली मैच में यानि जीत भी मिले वहीं आपको ये भी बता दें कि स्टम्स तक फुजारा 180 गेंदों पर 15 चौकों की मदद से 91 वरन बना पाए थे जबकि कैप्टन विराट कोली ने भी 94 गेंदों पर 6 चौकों के सहरे 45 वरन बना कर वो क्रीस पर मौजूद रहे थे ऐसे में इंगलेंट के और से ओली रोबिंसन और क्रेग ओवर्टों को अब तक एक-एक विकेट मिला है जबकि इंगलेंट को पहली पारी में ओल आउट करने के बाद उतरी टीम इजिया ने समल का खेलना शुरू कर दिया था वहिए इंगलेंट के गेंद बाजों ने भारतिय बल्ले बाजों पर भरकूर दवाब बनाने के कोशिश भी की लेकिन भारतिय बल्ले बाज भी पूरी तरह से डटे रहे तिके रहे और इस वीच ओवर्टों ने लोकेश राहुल को आउट कर भारत को पहला जटका दिया थ तो यानि कि ये मैच जो है बेहद ही रोमान्चव फुता नज़रा रहा है भारत की पैरा टेबल टेनिस खिलाडी फाविना पटेल ने टूक्यो पैरा ओलम्पिक में तेहास रच दिया है जी हाँ उन्होंने क्लास 4 सेमी फाइनल मुकाबले में चीन की जहांग बियाओं को 7-11, 11-7 और 9-11, 11-8 से हरा कर फाइनल में जगह बना लिए है इससे पहले शुक्रवा को भाविना ने क्वाटर फाइनल में सर्विया की खिलाडी बेरिसलावा पैरिच को भी 17 मिनट तक चले मुकाबले में 11-5, 11-6, 11-7 से हरा दिया था उनके अलावा भारत के अन्य पैरा एतलीट जिनमें श्याम सुन्दर, राकेश कुमार और रंजीत भाटी शामिल हैं ये सभी अलग-अलग इस परधाओं में अपनी चुनौती पेश करेंगे भारत की पैरा टेवल टैनिस खिलाडी भाविना पतेल ने टूप्यो पैरा ओलम्पिक में इतिहास रच दिया है उन्होंने क्लास 4 सेमी फाइनल मुकाबले में चीन की ज्छांग मियाओं को हरा दिया है और इस ऐसे में अब अपनी जगा जो है फाइनल में बना दी है तो पैरा ओलम्पिक में भारत के पहली बार हुआ है कि ऐसे काफी ज्यादत संख्या में खिलाडी करे हैं ऐसे में लगातार सभी खिलाडी अच्छा प्रदर्शन करते हुए नज़र आ रहे हैं वहीं अब भाविना ने भी पटेल ने भी अच्छा प्रदर्शन किया है और पाइनल में अपनी जगा बना ली हैं बता दें जांग मियाओं को हरा कर उन्होंने पाइनल में जगा बना ली साथी साथ इतिहास भी ये रच दिया है लगातार पैरा ओलम्पिक में पहुँचे भारते खिलाडियों का अच्छा प्रदर्शन देखा जा रहा है तो ऐसे में अब भाविना पटेल ने ये तिहास रच दिया है उत्रकंड विधान सवा में संख्या बलकम होने के बावजूद भी कॉंग्रेस प्रचंड बहुमत की सरकार पर भारी परती नसरा रही है नेता प्रतिपक्ष पीतम सिंग के नेतुर्ट में कॉंग्रेस पहले की वकाबले ज्यादा धारधार दिखाई दे रही है उत्रकंड प्रतिपक्ष पीतम सिंग को पूरा साथ मिल रहा है हर दिन कॉंग्रेस विधायक अपने विरोध के तरीकों से आम च्रंता का ध्यान अपने साथ ही सगन में मुद्दों को जोरदा तरीके से उठाय जा रहा है ऐसे में प ऐसे में शुक्रवा को कृशी कानूनों के खिलाब गन्ना के समर्थन मूले और पहार की पस्तों के समर्थन मूले को बढ़ाने की मांग को लेकर कॉंग्रेस का प्रदर्शन जारी रहा इसी कड़ी में नेता पृतम सिंग भी बता दे नेटर्ट में कॉंग्रेस विधायक ट आइ इसे में का फ़िसी गफांगा गन्ने को नएं पर कितशान इसाथ की इसारी रखेंगे महाकुम के दोरान कोरोना टेस्टिंग में घुटाले के मामले में सीम पुषकर सिंधामी ने दो स्वास्ता अधिकारियों को सस्पेंट कर दिया है और ये कड़ा संदेश दिया है दरसल जाच रिपोर्ट में पाया गया था कई अन्यमित्रता पाई गई थी जिसके चलते दो स्वास्ता अधिकारियों के निलंबन की कारपाई की गई है सीम पुषकर सिंधामी ने कहा कि जिस दिन मैंने पद और गोपने तक की शपत ली थी उसे दिन से ही अनेक माधिमों से मेरे पास जानकारी आई थी कि इसमें बड़े पैमाने पर गड़बड़ी हुई है जिस पर हमने जाच कराई जिसमें कई लोग दोशी पाए गई जिन पर ये कारपाई की गई है लेकिन अभी भी जाच की जा रही है और जो भी दोशी होगा उसे बक्षा नहीं जाएगा मुख्यमंत्री पुश्कर सिंग धामी ने उत्राखन के दोसुर राज्च के माधमिक विद्यालों में विवसाइक सिक्षा कारकम का शुभारम किया मुख्यमंत्री ने राज्य के कई विद्यालों के चात्र चात्राव अभिधावकों और अध्यापकों से वर्ज्वल संबाद भी किया 25 मौके पर उत्रक्षन के सिक्षा मंत्री अर्विन पांडे भी सीम के साथ मौझूद रहे इस दोरान मुख्यमंत्री ने शिवानन नौटियाल शात्रवरती की राशी को 2500 रुपे से बढ़ा कर 1500 रुपे करते और साथ ही इसके लाभानवितों की संख्या को 11 से बढ़ा कर 100 करने की घोशना की है उन्होंने श्रीदेव सुमन राज्जे में धावी शात्रवरती की राशी को 1500 रुपे से बढ़ा कर 1000 रुपे करने की भी घोशना की है हजारों चात्राओं ने सीधे आज संबाद किया है सीधे हम लोगों ने उनसे संबाद किया है और इसमें दो तिन चीजें एक तो दस्वी और बार्मी खर्चा के जो बच्चे हैं उन राज्की बढ़ने वाले उनको हम लोग जल्दी टैबलेट उपलब करवाने वाले हैं जल्दी उनके लिए टैबलेट की ब्योस्ता करेंगे और साथी में जो अभी कुछ लोगों के द्वारा ये ऐसी बाते हैं आ रही थी कि रइस्टेशन सुल्क लग रहा है तल उसके बढ़ने उनको हम परवेस होंगी इसे प्रकार से आनको बेजैलयों में जो हमारी छात्राये हैं उनके लिए ट्रोएल टैबलेट की ब्योस्ता नहीं होता है सभी मालग से हमारी छात्रा वहनों के लिए भी ट्वालेट की वरस्ता की जाएगी और शिवानन नौट्याल जो छात्रा बढ़ती पहले 500 रुपे निलती थी उसको बढ़ा कर हम जो है उसको यह उसको फंद्रा सो रुपे कर रहे हैं इसी प्रकार से उसमें छात्र संख्या भ में फिलाक लेतना ही आप देखते रहिए नियूस वाल इंडिया